आसे से ही संग परिवार को ऐसे चेहरे की तलास थी जो पूरे हिंदुतों को लेकर के एक साथ चल सके, सवर्ण का वो चेहरा भी ना हो, क्योंकि अक्सर ये टैग लगा रहता था भारती जन्ता पार्टी पर कि ये ब्रह्मणों और बनियाओं की पार्टी है, वो टैग तो हड गया, लेकिन आप जिस तरीके से परिवारवाद को लेकर के भारती जन्ता पार्टी आक्रामा खोती नजर आती रहती है, लगभग हर भाशनों में भारती जन्ता पार्टी कोई भी दिगजनेता हो, वो उसके मुंसे ये जरूर निकलता है परिवारवाद का, लेकिन क्या प पास नहीं कि मैं वाज़बा का प्रवक्ता हूँ मैं यह कहना चाहता हूं करल्यान सिंग का जो आज हिंदू गौरब की बात की गई कर्लें सिंग के मन्च से वह निश्चित तोर पे एक चुनावी दोजार 24 का एजेंडा है करल्यान सिंग आज बार्टियंता बार्टि के लिए महात्पूर्ण इसलिए है कि नामंदर का जन्वरी में बनके पूरा प्यार भी हो रहा है बने कोट के माध्यम से बना लेकिन हर बार्टि को अपनी राजित करने का एक अवसार मिलता है वो उनको कैस कराते हैं और जिस तरीके से कर्ल्यान सिंग का एक प्रभुत है पूरा उधर अरी गढ़ से लेके पूरा इटावा और मेंपूरी और यहां तक की कानपूर रहात में जो साक्र का बोट है बेकवार्ड का बहुत पूरा बोट बैंक के पूरा और उन्हों ने जिस तरीके से बड़े रहता थे और जिस तरीके से उन्होंने राम मंदर आंदोलन के लिए बताने ही जरूर नहीं है चाहिए बेना कट्यार हों उमा भांती हों कर्यान सेंगों और अडवानी जी हो इसा बड़े मोड़ी मोड़े बड़े रहता थे तो आज कर्यान सिंग की दुद्धी पु की दुद्धी आज कर्यान से करें चाहिए बड़े मोड़े बड़े रहता थे अपने बोर्ट बैंक को साधने के लिए बड़ा सो करती है तो आज जो यह सो था ता सिंद्धान जली सभा का वह बारती इरता पार्टी के नीती हो लिए उनको अपना टार्गेट करना अपना आपने अगर सब कुछ किया था आपने अभी तक अपने परसेप्शन को बददा है आपके उपर जो एक दाग लगा है आपके उपर जो ठपा लगा है परसेप्शन का वह पर आप भी तो हिंदू गौरफ दिवस्पना सकते हैं क्या कहना चाहते हैं कि अगर लचर है अगर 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 आपको नहीं बैठाई ये बादपाग ने आप आप अधेकर सारे चनलों पर देख लिए कहा कहा से किसमे कितने लोग आते हैं अगर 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 ने जानते होंगे या तो मुहित पर जानते होंगे तो जानकर कर रहें आप ठीक हैं कि अधिक रहें आप अधिक को अधिक हैं प्रभाद जी लेकिन का ये माना जाएव के आज कि यह पुंडिती थी कि दौरान जी यह हुंकार भरी गई यह हुंकार आज शुरुवात कर दी गई यूपी में अब यहीं से अगले जंसभाओं में भी राम मंदिर का मुद्धा अब चलता रहेगा कल्यान सिंग जी का नाम अब लिया जाएगा बीजेपी की तरब से लगात लेकिन आज कर लियान सिंग की उप्योगता हुंको इसने सामने रखने की पार्टी अद्ना पार्टी को दिखाई दे रही है कि चारों तरफ से पेस्वंदी ने के पार्टी जब चुनाओ में जाती है और भाजयापाद 24-7 चुनाओ मोड़ में रहती है वो कोई ऐसी चीज हर समय बना दिया है आप देखिए जब चुनाओ होगा 2024 के मंच सजेंगे तो वहाँ बात डवर्मेंट की नहीं होगी बात भूम भिर के फिर हंदू मुसलमान में चली जाएगी अब कौन क्या करेगा कौन किस तरह बोर्ट पॉनलाइस करेगा योगेश्टी आप भी जानते है तो चुनाओ के मंच किस तरह सबते हैं बिल्कुल जाता है दोलों करों से बोला जाता है अगर एक पार्टी ना बोलती हो तो मैं कहूं मैं समाजवादी पार्टी हो जाए बहुजर अभी बहुजर समाथ पार्टी आएगी कांग्रेस भी आएगी सब अपने अपनी बात प्रस्तुत करने की कोशिश की जाएगे और उनकी इस मुख्यों को एक बार फूर से जन्ता के बीच में प्रस्तुत करने की जाएगी